हेलो बच्चों, exercise 2.5 class ninth mathematics NCERT, उल्टा बोल गया मैं, NCERT class ninth maths exercise 2.5, सीधा कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, उल्टा सीधा एक समान। इसमें हम फोर क्वेश्चन, फोर क्वेश्चन दो एक्सरसाइज में और ये लास्ट की फोर क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए ये trigonometrical identities, sorry algebric identities, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। बहुत सारे फार्मूले हमने बताए हैं, इसके पहले के दो वीडियोस भी हम बता चुके हैं, उन्हें आप देख लीजिएगा। आप बड़े इंटेलिजेंट हैं, देख भी चुके होंगे, नहीं देखा वो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे देंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है कि इसको वेरीफाई करिए, सत्यापित कीजिए। एक फार्मूला दिया गया इन्होंने, वेरीफाई करिएगा। क्या फार्मूला दिया है? X cube plus y cube is equal to, एक ब्रैकेट में x प्लस वाई और एक में x square plus y square minus x y. वो एक अलग की बात है कि ये बीच में लिख दो, ये बाद में कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। अब आप कहेंगे साहब इसमें सत्यापित क्या करें, ये तो होता ही होता है। तो देखिएगा ये x cube plus y cube कहां पे होता है, इसका solution बताने जा रहे हैं। आप कहेंगे अगर x प्लस वाई का होल क्यूब अगर मैं करूं, a प्लस बी का होल क्यूब, तो वहां पर x cube plus y cube होता है। तो x प्लस वाई का होल क्यूब खोल दीजिएगा, क्या होता है? X cube plus y cube plus three x y into in bracket x plus y होता है। ब्रैकेट मत खोलिएगा, सावधान। हमको ये चीज निकालनी है, तो ऐसा करते हैं जो चीज निकालनी है उसको ऐसे लिखा रहने दो, x cube plus y cube, वो उधर लिखो या इधर लिखो कोई दिक्कत नहीं है। ये अपनी जगह पे रहेगा x प्लस वाई का होल क्यूब, और ये पूरी चीज शिफ्ट होके यहां पर आ जाएगी माइनस का three x y in bracket x plus y. साफ साफ दिख रहा है कि दो स्टेप है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों से क्या कॉमन दिख रहा है आपको, x प्लस वाई कॉमन दिख रहा है, तो यहां क्या बचेगा, यहां बचेगा x plus y to the whole square minus three x y. देखिए x प्लस वाई आ गया, इसका होल स्क्वायर खोल दीजिए तो यह आ जाएगा x प्लस वाई, इसको जब खोलेंगे तो क्या आएगा, x square plus y square plus two x y minus three x y. जरा एक सिंपल सी मैथमेटिक्स लगाइएगा, plus two x y minus three x y is the value of minus x y, ये माइनस एक्स वाई आएगा, तो ये क्या हो गया, x plus y x square plus y square minus x y हो गया सत्यापित। ये पहला पार्ट है। दूसरा पार्ट आपसे कह रहे हैं, सेकेंड पार्ट कह रहे हैं, इसी में मैं इसको चेंज करूंगा, आप अलग कर लीजिएगा। फॉर्मूला कह रहे हैं कि आप यहां करो x cube minus y cube is equal to x minus y, और यहां प्लस प्रूव करके लाओ।
साफ साफ दिख रहा है कि x cube minus y cube लगा दो, तो मैं x माइनस वाई का होल क्यूब लगाऊंगा। क्या फॉर्मूला होता है, x cube minus y cube, यहां आएगा माइनस थ्री एक्स वाई, यहां x माइनस वाई आएगा, बस साइन चेंज होंगे। हमको इसकी वैल्यू निकालनी है, इसको यहां लिखा रहने दो, ठीक, ये अपनी जगह पे रहेगा माइनस, और ये माइनस का शिफ्ट होकर यहां प्लस हो जाएगा, यहां माइनस लगा हुआ है। यहां से कॉमन क्या दिख रहा है, आप कहेंगे x माइनस वाई कॉमन है, तो x माइनस वाई कॉमन ले लो, यहां क्या बचेगा x minus y whole square, ये प्लस का थ्री एक्स वाई आएगा। तो इसका होल स्क्वायर खोलोगे तो यहां पर आएगा माइनस टू एक्स वाई, यहां प्लस का थ्री एक्स वाई, यहां प्लस का एक्स वाई, यहां पे माइनस, यहां पे माइनस, बस डायरेक्ट फॉर्मूला। अब आप अपने जो कॉपी में उसको इरेज मत कर देना कि रबड़ से साफ साफ करके दोबारा कर दिया, ये अगला क्वेश्चन है, आप फ्रेश तरीके से इसको लगाइए। तो ये नाइन्थ क्वेश्चन हुआ जाकर के। अब ये एक फैक्टर भी हो गया, a cube minus b cube, ये फैक्टर हो गया, गुणनखंड हो गया, और a cube plus b cube, क्योंकि अगले क्वेश्चन में इन्होंने फैक्टर्स पढ़ाए हैं आपको, पूछा है आपसे, देखिए ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने आप पहले लगाएं, इस वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा, और लगा के जब ना आए तब इसको देखिएगा। देखिए टेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि फैक्टराइज करो, इसके गुणनखंड निकालो, किसके, 27 x cube plus 125 z cube. ये किस चीज का होल क्यूब लिखा हुआ है, तो आप कहेंगे ये भाई साहब थ्री एक्स का होल क्यूब है और ये आपका फाइव जेड का होल क्यूब है। अभी मैं बता चुका हूं a cube plus b cube, actually में ये ब्रैकेट के अंदर ए है, इस ब्रैकेट के अंदर बी है, इसको ए मानो इसको बी मानो, तो क्या होगा, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, यानी कि एक ब्रैकेट में three x plus five z, एक में ए स्क्वायर बोले तो थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर बोले तो फाइव जेड का स्क्वायर माइनस एक्स वाई, यानी three x into five z. यही तो फॉर्मूला अभी हमने बताया, इसको वेरीफाई करके दिखाया गया है। तो जब यहां वैल्यू रखेंगे या कैलकुलेट करेंगे इसको, तो यहां क्या आएगा, nine x square plus twenty five z square minus five से फिफ्टीन, फिफ्टीन एक्स जेड। तो ये आपका a cube plus b cube का फैक्टर है। सेकेंड पार्ट देखिए क्या कह रहा है इसका। अभी a cube minus b cube हम वेरीफाई करके दिखाए हैं, तो अगला part a cube minus b cube का फैक्टर, बस बहुत सारे फैक्टर्स जो फार्मूले बताए गए हैं उन्हीं को यहां बताया गया दोबारा, और कुछ नहीं है। Sixty four m cube, second part देखिए, sixty four m cube minus three forty three z cube.
अब आप कहेंगे एम से जेड का क्या मतलब, उनसे क्या लेना देना भाई, वैसे एम के साथ एन आना चाहिए। ये किसका होल क्यूब है, 4 का है, 4m का होल क्यूब माइनस ये किसका है, सेवन, सेवन जेड का होल क्यूब। किसका ये स्क्वायर, 7 का ही है, सात से उनचास इंटू सात, सात एम तिरसठ, चौक अट्ठाईस, छः चौंतीस, हाँ ठीक है। देखिए अगर ध्यान से देखें तो A cube minus B cube, A का मतलब फोर एम, बी का मतलब सेवन जेड, क्या आएगा ए माइनस बी एक ब्रैकेट में, दूसरे में क्या आएगा ए का square plus B to the whole square plus four M into seven Z. ये तो यही रहेगा, इसमें कोई कैलकुलेशन होना नहीं है। इसका स्क्वायर करोगे कितना आएगा, sixteen M square plus forty nine Z square plus twenty eight M Z. तो इस प्रकार से इसको कैलकुलेट करोगे। ये टेंथ क्वेश्चन हुआ। अब एलेवेंथ देखिए, फार्मूले सब आने चाहिए, पहले हम बार बार बता रहे हैं। जो इसका पहला वीडियो है पहली एक्सरसाइज, वो हम लिंक पे दे देंगे, जिसमें 1 टू 4 हमने डिस्कस किए हैं क्वेश्चन, वहाँ फार्मूले सब बताए गए हैं। अगर आपने वो नहीं देखा तो पहले देख लीजिएगा। देखिए एलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, उन्होंने कहा फैक्टराइज करिए। क्या दिया है, twenty seven x cube, factor करने हैं, twenty seven x cube plus y cube plus z cube minus nine x y z, nine x y z. देखिए ये किस चीज का होल क्यूब है, ये थ्री एक्स का क्यूब है, माइन प्लस का ये वाई क्यूब है, ये प्लस का जेड क्यूब है, ये माइनस का three into three x into y into z है। फार्मूला आपको मालूम है, वी नो दैट, लिख ही लो फार्मूला, बार बार लिखना पड़ेगा, एक बार लिख के देख लो। हम जानते हैं क्या होता है, बताया गया है कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C लिखा हुआ है। अगर ऐसा लिखा हुआ है तो एक ब्रैकेट में होता है A plus B plus C और एक में होता है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ये हम पढ़ चुके हैं। अगर ध्यान से देखें सो इसलिए ये दोबारा नोट करिए, थ्री एक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब plus z का cube minus three into three x into y into z is equal to, देखिए अगर मैं इसे तुलना करता हूं तो a is what three x, b क्या है y, c क्या है z, रख दो यहाँ उठा करके, क्या होता है a plus b plus c, यानी three x plus y plus z हो गया। ए स्क्वायर यानी कि nine x square plus b square यानी कि वाई स्क्वायर, सी स्क्वायर यानी कि z square minus a b, तो थ्री एक्स का मल्टीप्लाई वाई से करोगे तो क्या आएगा three x y minus b c y z minus three x z. तो ये आपका टेंथ क्वेश्चन, इलेवेंथ क्वेश्चन आएगा। ट्वेल्थ देखिए क्या कह रहा है, यही सब, यही, ये बहुत सब बात जो फार्मूला आएगा, जितने फार्मूले बताए गए उनको एक बार देख लीजिएगा। ये फार्मूले आगे तक आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, जब तक मैथमेटिक्स रहेगी तब तक ये फार्मूले अलजेब्रा में आपको परेशान करते रहेंगे। देखिए ट्वेल्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक फार्मूला दिया है और कहते हैं वेरीफाई करो, सत्यापित करो फार्मूला सही है। <coughs> जो भी फार्मूला लिखा था वही वाला फार्मूला दिया है। क्या दिया है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z का फार्मूला तो लिख दिया था अभी हमने, उन्होंने ऐसा नहीं लिखा, उन्होंने लिखा बताइए ये होगा half x plus y plus z, दूसरे ब्रैकेट में है x माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर है। दादर दादा, ऐसा फार्मूला कहां होता है? ये तो बड़ा अजीब लग रहा है आपको, इससे तो ये नहीं आने वाला है, आपको नहीं आने वाला है, मैं तो बड़ा इंटेलिजेंट हूं, मुझे तो आ जाएगा, उतना भी नहीं हूं। तो अब आप करेंगे क्या, आप कहेंगे साहब इसको खोलता हूं देखता हूं क्या आता है, जरा इसको खोल दीजिए आप। तो मैं टेकिंग आर एच एस ले लूंगा, रा-, राइट हैंड साइड लेकर के मैं बात करने जा रहा हूं, आर एच एस ले लेता हूं। क्या है R H S, half x plus y plus z, दूसरे ब्रैकेट में क्या है एक्स माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। अब मेरे पास और कोई चारा नहीं है, मुझे इसका होल स्क्वायर खोलना पड़ेगा। खोल दीजिए उठा करके, देखिए half x plus y plus z, so खोलें क्या आएगा, x square plus y square plus sorry minus two x y, ये तो आएगा ए माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b होता है। इसका क्या आएगा, plus y square plus z square minus two y z plus z square plus x square minus two z x. जरा ध्यान से देखिए, <clears throat> हाफ X plus y plus z, देखो एक्स स्क्वायर यहां भी है और एक्स स्क्वायर यहां भी है, दो बार है, दोनों बार प्लस में है, तो ये टू एक्स स्क्वायर होगा प्लस वाई स्क्वायर भी टू वाई स्क्वायर होगा प्लस टू जेड स्क्वायर होगा माइनस टू एक्स वाई होगा माइनस टू वाई जेड होगा माइनस टू जेड एक्स होगा। आपको यहां से कुछ कॉमन दिख रहा है, ये z है, ध्यान रखिएगा टू अलग है z अलग है, कॉमन दिख रहा है आपको, टू कॉमन दिख रहा है, ले लीजिए कॉमन। देखो टू मैंने कॉमन लिया और अपान में टू पहले से लिखा है, x plus y plus z, यहां क्या बचेगा, यहां बचेगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. इसको देख के, ये तो टू कट गया, इसको देख के कुछ पहचानिए आप, ये इसी का फैक्टर होता है, अभी बता चुके हैं। यानी इसको क्या लिखा जा सकता है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, यही आपका लेफ्ट हैंड साइड होगा। ठीक है, वो देखने में बड़ा खतरनाक लग रहा था, तो हमें जो खतरनाक लगे उसी को थोड़ा सा वो करना पड़ता है। अब जरा थर्टीन क्वेश्चन देखिए, देखिए पहले तो अपने आप लगाइए, इसके बाद आप वीडियो को देख करके क्वेश्चन लगाना जहां दिक्कत आए। थर्टीन क्वेश्चन में एक चीज दी हुई है कि x plus y plus z is equal to zero, ये गिवन है। क्या गिवन है, x plus y plus z is equal to zero given है। और क्या प्रूफ करना है, क्या सिद्ध करना है, कह रहे हैं सिद्ध करो x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z. आपको कुछ समझ में आ रहा होगा अभी थोड़ी देर पहले, तो आप कहेंगे भाई मेरे पास एक फार्मूला है, वी नो दैट, क्या नो दैट है कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, ये फार्मूला मेरे पास है। क्या होता है, एक ब्रैकेट में है x plus y plus z और एक में है x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus का जेड एक्स, ये हम जानते हैं। इसकी वैल्यू क्या आई है, जीरो, जीरो इंटू बहुत बड़ी वैल्यू जीरो, तो ये साइड क्या हो गया जीरो, इधर क्या आ गया, इधर आ गया x cube plus y cube plus z cube minus three x y z की वैल्यू क्या हो गई जीरो। तो जब आप ये यहां से निकालोगे x cube plus y cube plus z cube, तो ये थ्री एक्स वाई जेड कहां जाएगा, ये उधर शिफ्ट हो जाएगा। तो एक फार्मूला भी बनता है, ये ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। ये आपका, अब आते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन, ये फार्मूला है, ध्यान रखिएगा, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, भी यूज होगा बार बार। एक चीज और यहीं पे समझ लीजिएगा, ये क्वेश्चन हो चुका है। देखिए अगर हमें दिया हो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, तो तब ये फॉर्मूला होगा। अगर इधर minus three x y z ना दिया हो तो, <clears throat> तो इसको इधर प्लस कर देंगे, प्लस थ्री एक्स वाई जेड। ये ध्यान रखिएगा, इस फॉर्मूले का भी हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। <clears throat> देखिए ध्यान से, फोर्टीन कह रहा है कि वास्तव में घनों का परिकलन किए बिना निम्नलिखित प्रत्येक का मान ज्ञात करिए। मतलब आपको कुछ क्वेश्चन दिया है, जरा उसको पहले समझ लें फिर हम बात करें। फर्स्ट दिया है माइनस ट्वेल्व का cube plus seven cube plus five cube. ये कह रहे हैं भाई साहब इसको आप, आप कैलकुलेटर से minus twelve into minus twelve into minus twelve वो सेवन इंटू सेवन करके नहीं सॉल्व करना है, आप कोई फॉर्मूला लगाइए। आपको दिख रहा है हमने यहां मान लिया, लेट माने माना होता है, ध्यान रखिए हिंदी में, हमने माइनस ट्वेल्व को मान लिया ए और सेवन को मान लिया बी और फाइव को मान लिया सी। अगर ध्यान से देखें यहां a plus b plus c तो ये जीरो आ रहा है, minus twelve plus seven plus five zero आ रहा। <coughs> अभी हम बता चुके हैं अगर a plus b plus c zero है तो अभी हम प्रूफ कर चुके हैं कि a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू डायरेक्ट क्या ले सकते हैं, थ्री ए बी सी डायरेक्ट लिखा जा सकता है। अभी हम इसके पहले वेरीफाई कर चुके हैं। तो थ्री ए बोले तो माइनस ट्वेल्व, बी बोले तो सेवन, सी बोले तो फाइव। ये आ गया माइनस ट्वेल्व का क्यूब प्लस सेवन का क्यूब प्लस फाइव का क्यूब। अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू आएगी लिख दीजिएगा, बारह तिया छत्तीस माइनस का छत्तीस आएगा, सात पना पैंतीस आएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का बारह सौ साठ आएगा। आप अपने आप करके देखेंगे, सेकेंड पार्ट अपने आप करेंगे, the same method is there. Question fifteen और सिक्सटीन थोड़ा टेक्निकल है, उसको ध्यान से समझिएगा। थोड़ा क्या काफी कुछ लैंग्वेज पर उसके ये डिसाइड होता है, बहुत ध्यान से पढ़िएगा प्यार से। क्वेश्चन अपने आप कुछ बोल रहा है आपसे, देखो ध्यान से। कह रहा निम्न नीचे दिए गए आयतों जिनमें उनके क्षेत्रफल दिए गए हैं, आयत का क्षेत्रफल दिया गया है, में से प्रत्येक की लंबाई और चौड़ाई के लिए संभव व्यंजक दीजिए। Give possible expressions for the length and breadth of the following rectangles in which their areas are given. Area given है, देखो ध्यान से। फोर्टीन्थ का फर्स्ट पार्ट, फोर्टीन्थ नहीं है फिफ्टींथ है, सॉरी ये फिफ्टींथ है। ये कह रहा है कि ये एरिया हमने गिवन दिया है, क्षेत्रफल दिया गया है।
क्या दिया गया है, 25a square, 25a square minus 35a, 35a plus 12। तो कह रहे बताइए ये किसी रेक्टेंगल, किसी आयत का एरिया है, आयत का क्षेत्रफल है। आयत का क्षेत्रफल होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, लंबाई इंटू चौड़ाई। तो बताइए इसमें से कौन लंबाई है कौन चौड़ाई हो सकती है। देखो ध्यान से, आप इसको गुणनखंड कर दो, दो चीज के मल्टीप्लाई में ले आओ। आप मल्टी फैक्टर करना आपको आता है, इसका इसका मल्टीप्लाई करते हैं, 25 और 12 का मल्टीप्लाई करते हैं। आप मल्टीप्लाई करेंगे नहीं, इसके ऐसे टुकड़े करते हैं जिनको प्लस करने पर 35 आ जाए। अब यहां तो हमको मालूम नहीं प्लस करने पर क्या आएगा, तो इसको करेंगे 5 इंटू फाइव, इसको 6 इंटू टू। अब आप अरेंज करिए इसको कैसे अरेंज करना है, हमें नहीं मालूम कैसे अरेंज करेंगे। देखिए छह पंचे तीस, पांच दूनी दस नहीं आएगा। अब दिमाग लगाओ इसमें क्या होगा, पांच दूनी दस, अच्छा इसके फैक्टर और कर लो, five into five into six करो, three into two into two, और इफेक्ट कर दो। देखिए पांच दूनी दस दूनी बीस, बीस आएगा, और पांच तिया पंद्रह, बीस और पंद्रह आएगा, ठीक, बीस पंद्रह आएगा, मल्टीप्लाई करोगे यही से रिजल्ट आएगा। और बीस और पंद्रह को प्लस करोगे तो पैंतीस आएगा, थर्टी फाइव आएगा। इसको क्या लिखेंगे, twenty five A square minus, ये हो जाएगा twenty A minus fifteen A plus twelve. ये गुणनखंड पढ़ाए गए, फैक्टर पढ़ाए गए आपको। ये दोनों से कॉमन क्या दिख रहा है, तो आप कहेंगे भाई फाइव ए कॉमन दिख रहा है, क्या बचेगा फाइव ए माइनस फोर, यहां से माइनस का थ्री कॉमन दिख रहा है, तो फाइव ए माइनस फोर, तो यहां पर आएगा फाइव ए माइनस फोर और यहां आएगा five A plus minus three. देखो दो चीज का मल्टीप्लाई हो गया, यानी दो लेंथ इंटू ब्रेथ, लंबाई इंटू चौड़ाई तो होता है ना, तो एक इसमें से लंबाई है, एक इसमें से चौड़ाई है। अब कहने बताओ लंबाई क्या होगी चौड़ाई क्या होगी। देखो लंबाई थोड़ा लंबी होती है, चौड़ाई थोड़ा चौड़ी होती है, ऐसा नहीं लंबाई से कम होती है। अब देखिए फाइव ए में तीन माइनस किया और फाइव ए में चार माइनस किया तो ये वैल्यू बड़ी आएगी ना, तो लेंथ जो इसमें होगी, लेंथ यानी कि लंबाई जो होगी वो क्या हम मानेंगे फाइव ए माइनस थ्री, और जो ब्रेथ होगी यहां पर यानी जो चौड़ाई मानेंगे वो क्या मानेंगे फाइव ए माइनस फोर। बुक में उल्टा भी हो सकता है, कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ये भी हो सकता है। इसके बाद सेकेंड पार्ट देखिए क्या है, फिफ्टींथ का सेकेंड पार्ट देखिए, यहां भी एरिया दिया हुआ है, उसके भी फैक्टर करने पड़ेंगे। दो, दो चीजें गुणे में लिखी होंगी तो उसमें से एक लंबाई हो जाएगी और एक चौड़ाई हो जाएगी। देखिए सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, फिफ्टींथ का सेकेंड पार्ट।
थर्टी फाइव वाई स्क्वायर, यानी ये क्या दिया है, ये एरिया दिया है, यानी कि क्षेत्रफल दिया है, किसका, एक आयत का, एक रेक्टेंगल का, और लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो दो चीज के मल्टीप्लाई में ले आओ, thirty five y square minus plus thirteen y plus thirteen y minus का ट्वेल्व। देखिए ये थर्टी फाइव है और ये इंटू ट्वेल्व है, मल्टीप्लाई इसलिए नहीं कर रहा हूं कि मल्टीप्लाई करने के बाद भी टुकड़े करने ही पड़ेंगे आपको, ठीक है। देखो इसके ऐसे टुकड़े करो, पहले टुकड़े कर लो, इसको सात पन्ना पैंतीस कर दो, इसको दो दो दूनी चार या बारह कर दो। देखो ये माइनस में है, ये प्लस में है, दोनों को माइनस करने पर थर्टीन आना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा माइनस करने पर। देखो सात दूनी चौदह दूना अट्ठाईस, ये अट्ठाईस आ गया, और पांच तिया पंद्रह, और पंद्रह अट्ठाईस को माइनस करोगे तो तेरह आएगा। तो आप क्या करेंगे, thirty five y square plus अट्ठाईस वाई माइनस पंद्रह वाई माइनस का बारह, ये सोचना पड़ेगा आपको। यहां से क्या कॉमन दिख रहा है आपको, आप कहेंगे सेवन वाई कॉमन दिख रहा है, तो यहां बचेगा फाइव वाई प्लस फोर, यहां माइनस का थ्री कॉमन दिख रहा है तो आएगा फाइव वाई प्लस फोर, तो एक आएगा सेवन वाई माइनस थ्री, एक आएगा फाइव वाई प्लस फोर। तो एक लेंथ हो जाएगा, कोई भी लिख दीजिएगा, और एक ब्रेथ हो जाएगा फाइव वाई प्लस फोर। अब आप कहेंगे साहब यहां तो माइनस है, आपने क्यों लिखा है, अभी तो आप कहानी बता रहे थे। देखिए सेवन वाई भी तो है, सात गुना है वैल्यू, ये तो पांच ही गुना है, तो कोई बड़ी हो सकती है, ये हमको पक्का नहीं मालूम है, वो तो लिख दिया हमने ये लेंथ ये ब्रेथ, ठीक है। अब जरा सिक्सटीन्थ क्वेश्चन समझ ले, लास्ट क्वेश्चन। यहां पर इन्होंने कहा रेक्टेंगल के अंदर, यानी एक आयत के अंदर एक उसका क्षेत्रफल दिया गया है, तो उन्होंने कहा लेंथ और ब्रेथ बताओ। तो हमने दो चीज के मल्टीप्लाई में उसको लिख दिया, एक लेंथ हो गया एक ब्रेथ हो गया। अभी उल्टा कर दिया, उन्होंने कहा कि घनाभों जिनके आयतन दिए गए हैं उनकी संभव विमाएं ज्ञात करिए। What are the possible expressions of the cuboidal whose volumes are given. देखिए क्यूबाइडल में या घनाभ की का आयतन क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, length into breadth into height. तो इसको तीन चीज के मल्टीप्लाई में लिखिए, तीन चीज का मल्टीप्लाई। देखिए पहला पार्ट देखिए, सिक्सटींथ का पहला पार्ट क्या दिया है, वॉल्यूम दिया है यहां पर, यानी कि ये आयतन दिया गया है घनाभ का, क्यूबाइड का। क्या दिया गया है, three x square minus twelve x, three x square minus twelve x. यहां से थ्री एक्स कॉमन ले लेंगे तो आएगा एक्स माइनस फोर। देखो एक थ्री है, एक एक्स है, एक एक्स माइनस फोर है, तीन चीज का मल्टीप्लाई हो रहा है नहीं हो रहा है। थ्री का मल्टीप्लाई एक्स से, इसका मल्टीप्लाई इससे, तो ये एक लेंथ हो जाएगा थ्री ब्रेथ हो जाएगा x और हाइट हो जाएगा x minus four. Length को स्मॉल मान लो, अच्छा लगता है। हो गया काम खत्म। तीन चीज का मल्टीप्लाई कर दो। इसी प्रकार से सेकेंड पार्ट में देखिए क्या कह रहा है। सेकेंड पार्ट में वॉल्यूम क्या दिया हुआ है, तीन चीज का मल्टीप्लाई करके लिखना है बस, और कुछ नहीं। उसमें एक लंबाई होगी, एक चौड़ाई होगी, एक ऊंचाई होगी, लेंथ होगी, ब्रेथ होगी, हाइट होगी। इसमें वॉल्यूम दिया है twelve K square, twelve K square plus eight plus eight K और K Y, K Y square, sorry twelve K Y square plus eight K Y minus twenty K. क्या नंबर दिख रहा है आपको कॉमन? फोर के कॉमन दिख रहा है, तो यहां क्या बचेगा, three Y square plus two Y minus five. अब इसके गुणनखंड आपको करने आते हैं, ये मैं बताऊंगा नहीं, डायरेक्ट मैं लिखे दे रहा हूं। तो ये फोर के है, इसके गुणनखंड डायरेक्ट लिखता हूं, थ्री वाई प्लस फाइव और वाई माइनस वन, ये अपने आप करिएगा। देखो ये एक है, ये दो है, ये तीन है, तो लेंथ मान लेंगे। अब आप कहेंगे तो चार है, तो दो को एक मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेंथ फोर के हो गई, ब्रेथ थ्री वाई प्लस फाइव हो गई और हाइट वाई माइनस वन हो गई। इस प्रकार से आप इसको लिखेंगे। अब सेंटीमीटर मीटर नहीं लिख रहा हूं, क्योंकि यहां पर सेंटीमीटर या मीटर में कुछ वैल्यू दी नहीं थी, इसलिए यूनिट नहीं लिख रहा हूं, केवल इकाई लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका ये 2.5 खत्म हो गया। Okay, thank you.